Hello दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। मेरा नाम नासिर है और आप देख रहे हैं AB Tech vlog. दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि फ्लिपकार्ट पे भी दिवाली सेल चल रही है, जिसमें काफ़ी अच्छे अच्छे फ़ोन काफ़ी कम प्राइस में मिल रहे हैं। उसके साथ ही अगर आपके पास बैंक का कार्ड होगा तो उसमें भी आपको काफ़ी सारे डिस्काउंट मिल जाते हैं। तो मैंने यहाँ पर एक poco C3 phone purchase किया है, क्योंकि इसका प्राइस जो है वो नौ हज़ार है और इस पर मुझे एक्सिस बैंक के डेबिट कार्ड से दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट मिल रहा था। तो मतलब सात हज़ार में ये बेस्ट डिवाइस बन जाता है। तो मैंने इसे परचेस कर लिया। चलिए इसकी unboxing करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में क्या क्या मिलता है और इस फ़ोन में आपको क्या क्या फीचर मिलते हैं। तो unboxing के साथ फर्स्ट इंप्रेशन और Quick Review भी दूंगा आप लोगों को, ताकि आप लोगों को परचेस करने में आसानी हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SCBRIBE कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो ये रहा बॉक्स और यहाँ पर प्राइस देख सकते हैं छः हज़ार नौ सौ निन्यानवे। बॉक्स की बात करें तो poco c3 लिखा हुआ है और नीचे लिखा हुआ है number one quality smartphone brand. यहाँ पर मेड इन इंडिया का लोगो भी लगा हुआ है। बैक साइड की बात करें तो कुछ की हाईलाइट फीचर मेंशन किए गए हैं, जैसे कि इसमें Helio G thirty five octa core processor मिल जाता है। उसके साथ ही थर्टीन मेगापिक्सल का ए आई ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलता है। फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी मिल जाती है और एच डी प्लस का twenty two nine aspect ratio वाला डिस्प्ले मिल जाता है। रैम वेरिएंट की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं फोर जी बी का रैम और 64 GB का स्टोरेज मिल जाता है। यहाँ पर एम आर पी देख सकते हैं दस हज़ार नौ सौ निन्यानवे, बट मुझे ये सात हज़ार में मिल गया। बॉक्स में सबसे ऊपर यहाँ पर फ़ोन रखा हुआ मिल जाता है, तो इसे साइड में रख देते हैं और देखते हैं बॉक्स में और क्या क्या मिलता है। तो इसे निकाल लेते हैं और यहाँ पर सबसे पहले सिम इजेक्टर टूल मिल जाता है। उसके बाद ये नीचे अंदर आपको एक यूज़र मैनुअल मिल जाती है, बट यहाँ पर आपको कोई भी केस नहीं मिलता है। उसके बाद एक U S B A to micro U S B cable मिल जाती है और इसके साथ ही आपको एक फाइव what to ampere का टेन वाट का मतलब स्लो एडाप्टर मिल जाता है। तो फ़ोन को रैप से बाहर निकालते हैं। ये जो कलर है वो है लाइम ग्रीन कलर, जो कि दिखने में काफ़ी ब्यूटीफुल लग रहा है। तो अब जल्दी से फ़ोन को बूटअप करते हैं और इसके ऊपर जो डिस्प्ले पे प्लास्टिक लगी हुई है उसे निकाल लेते हैं। वैसे ये आवाज़ काफ़ी मस्त लगती है। फिजिकल ओवरव्यू की बात करें तो यहाँ पर सबसे पहले पावर की मिल जाती है, उसके ऊपर ही वॉल्यूम अप एंड डाउन की मिल जाती है। ऊपर साइड की बात करें तो आपको एक three point five M M jack मिल जाता है, इसके अलावा कुछ भी नहीं मिलता है। उसके अलावा लेफ्ट साइड की बात करें तो सिम ट्रे मिल जाती है, जिसमें आप दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। नीचे की बात करें तो यहाँ पर आपको स्पीकर वेंट मिल जाता है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलता है और एक माइक मिल जाती है। बैक साइड की बात करें तो यहाँ पर आपको ट्रिपल कैमरा का सेटअप मिलता है, एक थर्टीन मेगापिक्सल का, एक टू मेगापिक्सल का और एक डेप्थ सेंसर और एक फ्लैश मिल जाती है। यहाँ पर आपको बैक साइड में एक टेक्सचर मिल जाता है और poco की ब्रांडिंग मिल जाती है। फ्रंट साइड की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं six point five three inch का डिस्प्ले मिल जाता है, जिसमें एक नॉच है, उसमें कैमरा लगा हुआ है और ऊपर साइड में आपको स्पीकर मिल जाता है।
तो इसे सेटअप करते हैं और फिर आते हैं होम स्क्रीन पे। तो होम स्क्रीन पे आगे और यहाँ पर देख सकते हैं आपको कुछ ब्लोटवेयर भी मिल जाता है, जैसे कि यहाँ पर कुछ गेम दिए गए हैं और जिली ऐप आपको मिल जाती है। तो थोड़े बहुत आपको ब्लोटवेयर देखने को मिलते हैं। अब चलते हैं सेटिंग में और देखते हैं कि 64 GB में से कितना स्टोरेज आपको मिलता है। तो सबसे पहले चलते हैं अबाउट फ़ोन में और यहाँ पर देख सकते हैं मी you I version जो है वो 12.0.2 पर चल रहा है। उसके साथ ही एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो यहाँ पर एंड्रॉयड टेन पे रन कर रहा है। तो यहाँ पर स्टोरेज देख सकते हैं 64 में से 52 GB आपको फ्री स्पेस मिल जाता है और जो गेम वगैरह दिए गए उसको डिलीट कर देंगे तो आपको थोड़ा सा और भी मिल जाएगा। तो अब चलते हैं कैमरे में और एक दो फ़ोटो क्लिक करके देखते हैं कि किस तरह से क्वालिटी देखने को मिलती है इसकी। तो अलाउ कर देते हैं। इसमें आपको कोई भी अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस नहीं मिलता है, तो नॉर्मल से ही फ़ोटो क्लिक करते हैं और यहाँ पर देख सकते हैं फ़ोटो की क्वालिटी काफ़ी अच्छी आई है। जूम करने पर भी काफ़ी क्रिस्प इमेज है, तो पिक्चर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लग रही है फर्स्ट इंप्रेशन में। इसके साथ इसके कैमरे में आपको काफ़ी सारे मोड मिल जाते हैं, जैसे कि प्रो मोड मिल जाता है जिसमें आप वाइट बैलेंस, एक्सपोजर वगैरह एडजस्ट करके भी फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं और पोर्ट्रेट शॉट का भी ऑप्शन मिल जाता है। इस फ़ोन में आपको दो मेगापिक्सल का मैक्रो लेंस मिल जाता है, तो एकदम नज़दीक से भी आप फ़ोटो क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक फ़ोटो क्लिक करते हैं और काफ़ी नज़दीक आप ऑब्जेक्ट के जा सकते हैं। तो दो मेगापिक्सल की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी आई है। जूम करने के बाद भी जो इमेज है वो काफ़ी क्रिस्प है। तो अब चलते हैं सेल्फी कैमरे की तरफ और एक फ़ोटो क्लिक कर लेते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं सेल्फी की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी आई है। इसमें फाइव मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा मिलता है, बट जो इमेज है वो काफ़ी अच्छी आई है। तो अब इस फ़ोन के साथ थोड़ा सा टाइम स्पेंड करता हूँ, देखता हूँ कि इसमें क्या क्या फीचर मिलते हैं और फिर आप लोगों को अपना ओपिनियन शेयर करता हूँ।
तो आप लोगों ने इसकी unboxing देख ली और बॉक्स में क्या क्या कंटेंट मिलते हैं वो सब आप लोगों ने देख लिए। सबसे पहले बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी की, तो बिल्ड क्वालिटी मुझे काफ़ी अच्छी लगी इस प्राइस रेंज के हिसाब से। इसमें प्लास्टिक की बॉडी मिलती है और जो डिज़ाइन मिलती है आपको एक टेक्सचर मिल जाता है कुछ इस तरह से, तो आपको होल्ड करने में ग्रिप काफ़ी अच्छी मिल जाती है। वेट की बात करें तो इसका 194 ग्राम्स का वेट है, बट ज़्यादा भारी नहीं लगता है। आप अगर होल्ड करेंगे तो इन हैंड फील काफ़ी अच्छा फील होगा। बात करें इसके डिस्प्ले की, तो इसमें 6.53 इंचेस का एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला I P S display देखने को मिलता है, जो कि मुझे ठीक ठाक लगा, बहुत ज़्यादा ब्राइट नहीं है और फुल एच डी मिल जाता तो ज़्यादा अच्छा रहता है, बट इस प्राइस के हिसाब से एच डी भी ठीक ठाक मुझे लगा। और यहाँ पर डिस्प्ले में आपको एक नॉच भी मिल जाती है जो ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो आपको वीडियो वगैरह देखने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। बात करें इसके कैमरे की, तो बैक साइड में ट्रिपल कैमरे का सेटअप मिलता है। जो मेन सेंसर है वो थर्टीन मेगापिक्सल का, उसके बाद टू मेगापिक्सल का मैक्रो शॉट के लिए और टू मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर दिया गया है। इसमें कोई भी वाइड एंगल सपोर्ट नहीं मिलता है आपको, मतलब वाइड एंगल के कैमरा इसमें नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर एक वाइड एंगल का कैमरा देना चाहिए था, बट चलो कोई बात नहीं। उसके अलावा यहाँ पर एक फ्लैश मिल जाती है। भाई फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट में आपको फाइव मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है, जिसकी क्वालिटी मुझे ठीक ठाक लगी और बैक कैमरे की क्वालिटी भी मुझे ठीक ठाक लगी। तो यहाँ पर मैं सैंपल शॉट दिखा देता हूँ, आप लोगों को आइडिया लग जाएगा।
उसके बाद वीडियो की बात करें तो दोनों ही कैमरे से रियर और फ्रंट दोनों ही कैमरे से आप फुल एचडी में थर्टी एफपीएस पे वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। बट इसमें कोई भी स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है और उम्मीद भी नहीं करनी चाहिए क्योंकि इस प्राइस रेंज के हिसाब से इतना ही काफ़ी है।
ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है poco c3 के रियर कैमरे से और इसमें भी आप देख सकते हैं वीडियो क्वालिटी कैसी आती है और स्टेबलाइजेशन कैसा मिलता है। इसमें कोई भी स्टेबलाइजेशन नहीं मिलता है क्योंकि इतने पैसे में इतना ही मिलेगा। ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है poco c3 के फ्रंट कैमरे से और क्वालिटी देख सकते हैं, बहुत अच्छी नहीं है बट इस प्राइस रेंज के हिसाब से ठीक ठाक लग रही है मुझे।
बात करें इसकी स्पीकर की क्वालिटी की तो मुझे स्पीकर की क्वालिटी काफ़ी अच्छी लगी। मैं यहाँ पर एक सॉन्ग प्ले करके सुना देता हूँ। सिंगल स्पीकर मिलता है बट क्वालिटी मुझे अच्छी लगी। तो एक सॉन्ग प्ले करते हैं। तो बहुत ज़्यादा लाउड नहीं है बट काफ़ी क्लियर आवाज़ आती है। उसके बाद इसमें कोई भी फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है, बल्कि फेस अनलॉक मिलता है और जो फेस अनलॉक है वो काफ़ी फास्ट है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने ओपन किया और मतलब इसको ऑन करना पड़ेगा बटन को और ये अनलॉक हो जाता है। तो इसमें फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं मिलता है बट फेस अनलॉक जो है वो काफ़ी फास्ट है और अच्छे से वर्क करता है। परफॉर्मेंस की बात करें तो इसमें मीडियाटेक का Helio G thirty five octa core processor मिल जाता है, इसके साथ ही पावर वेयर का जीपीयू मिल जाता है। तो मतलब इस प्राइस रेंज के हिसाब से प्रोसेसर काफ़ी अच्छा है। इसमें नॉर्मल गेमिंग वगैरह आप आराम से कर सकते हैं और मल्टीटास्किंग भी कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। बाकी अगर आप हेवी गेम जैसे कि सीओडी वगैरह खेलना चाहते हैं तो आपको लो ग्राफिक भी खेलना पड़ेगा, तभी आप खेल सकते हैं। स्टोरेज की बात करें तो इसमें फोर जी का रैम और 64 GB का स्टोरेज मिल जाता है, जिसे आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं। वहीं बैटरी की बात करें तो इसमें फाइव थाउजेंड एमएच की बैटरी मिल जाती है और चार्जिंग की बात करें तो इसमें टेन वाट के चार्जिंग सपोर्ट ही आपको मिलता है और बॉक्स में भी टेन वाट का चार्जर मिलता है। तो चार्ज करने में काफ़ी धीरे चार्ज होगा बट बैटरी बैकअप इसका काफ़ी अच्छा है, आराम से आपको दो दिन चल जाएगा। अदर फीचर की बात करें तो इसमें आपको डुअल सिम फोर जी वोल्टी का सपोर्ट मिल जाता है, इसके साथ ही वाईफाई कॉलिंग का भी ऑप्शन मिल जाता है। वहीं इसमें three point five M M jack भी मिल जाता है और जैक का आउटपुट भी काफ़ी अच्छा है। तो अगर आपके पास पुराने हेडफोन है तो इसमें लगा के यूज़ कर सकते हैं। तो अब बात करते हैं कि किन लोगों को ये फ़ोन लेना चाहिए। तो अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, बस फ़ोन वगैरह से कॉल से बात करते हैं और थोड़ा बहुत मल्टीटास्किंग वगैरह करते हैं, जैसे यूट्यूब पर वीडियो देखते हैं, थोड़ा बहुत फोटो क्लिक करते हैं, तो उन लोगों के लिए बेस्ट फ़ोन है। जैसे मम्मी पापा होते हैं, उन लोगों को ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है, फ़ोन में गेम वगैरह नहीं खेलना होता है, तो उन लोगों के लिए काफ़ी अच्छा फ़ोन है। और अगर आपको दिवाली में किसी को गिफ्ट देना है या मम्मी पापा को गिफ्ट देना है तो आप ये फ़ोन परचेस कर सकते हैं। तो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ, वहाँ से आप जाकर परचेस कर सकते हैं। और बस यही था इस वीडियो में। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद है तो लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you for watching.